दोस्तों Google Photos एक ऐसा ऐप होता है जो सबके मोबाइल फ़ोन में दिया होता है। आपके भी मोबाइल फ़ोन में 100% Google Photos होगा, क्योंकि ये पहले से ही सबके मोबाइल में डाउनलोड होकर आता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं इस Google Photos की मदद से आप अपने कितने भी साल पुराने डिलीट हुए फोटोज़ को आसानी से रिकवर कर सकते हैं। यानी कि मान लीजिए आपका जो फोटो है वो पाँच साल पहले डिलीट हो गया हो, या फिर एक साल दो साल पहले डिलीट हो गया हो, या फिर दस साल पहले डिलीट हो गया हो और आप उसे रिकवर करना चाहते हैं, वापस लाना चाहते हैं, तो आसानी से दोस्तों आप इस Google Photos की मदद से उस डिलीट हुए फोटो को रिकवर कर सकते हैं, वापस अपने मोबाइल फोन में ला सकते हैं। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको इसी ट्रिक के बारे में बताऊंगा कैसे दोस्तों आप Google Photos की मदद से कितने भी साल पुरानी डिलीट हुए फोटो को आसानी से आप रिकवर कर सकते हैं। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं आखिर इस Google Photos की मदद से कैसे आप अपने पुराने से पुराने डिलीट हुए फोटो को रिकवर कर सकते हैं, वापस अपने मोबाइल फ़ोन में ला सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल फ़ोन में ये जो गूगल प्ले स्टोर है इसे ओपन कर लेना है। अब आप यही सोचे होंगे भाई Google Photos की ट्रिक है तो प्ले स्टोर में क्या काम है, तो सबसे पहले आप देख लीजिए प्ले स्टोर को ओपन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको लिखना है फोटोज़। ठीक है, ये लिखकर आपको सर्च करना है, यहाँ पर Google Photos आ जाएगा। तो इसे सबसे पहले आपको यहाँ से अपडेट करना है, क्योंकि जो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ उसके लिए दोस्तों आपका ये जो Google Photos App है ये अपडेट होना चाहिए। अपडेट नहीं रहेगा तो दोस्तों ये ट्रिक काम नहीं करेगा सही से, समझ रहे हो। तो इसीलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पर आकर अपना ये जो Google Photos App है इसे अपडेट कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए हमारा जो है अपडेट हो गया है। अब जो अपडेट है वो इंस्टॉल हो रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं Google Photos App जो है हमारा अपडेट हो गया है। ठीक है, अपडेट करने के बाद अब आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे इस प्रकार से दोस्तों आपको इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले उससे एक हिडन सेटिंग को ऑन करना पड़ेगा, जिसकी मदद से दोस्तों आप सालों साल पुराने डिलीट हुए फोटो को रिकवर करेंगे। ठीक है, तो उस सेटिंग को ऑन करने के लिए आप क्या करेंगे, ये जो प्रोफाइल का आइकॉन दिया है यहाँ पर आपका प्रोफाइल शो होगा, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आ जाता है फोटो सेटिंग, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जो फोटोज़ की सेटिंग है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर सबसे ऊपर दोस्तों एक बैकअप का सेटिंग देखने को मिलेगा और ये सेटिंग दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन में बंद मिलेगा, तो इसे आपको यहाँ से ऑन करना है, क्योंकि ये एक ऐसा सेटिंग है दोस्तों जो आपके कितने भी साल पुराने डिलीट हुए फोटो को वापस ला सकता है, समझ रहे हो। तो इसे सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, यहाँ से टर्न ऑन करना है इस प्रकार से।
ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल आईडी भी सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। हमारा यहाँ पर आप देख सकते हैं ईमेल आईडी जो है यहाँ पर सेलेक्ट हो रखा है। आप में सेलेक्ट नहीं होगा तो आपको अपना एक यहाँ पर ईमेल आईडी देना है। और याद रखना दोस्तों, जो भी ईमेल आईडी आप यहाँ पर देंगे उसका आपको पासवर्ड याद रखना है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों मान लीजिए इन केस आपका डिवाइस खो जाए, चोरी हो जाए, कुछ भी हो जाए ना, तो इस ईमेल आईडी से आसानी से आप अपना फोटोज़ वीडियोज़ कुछ भी हो रिकवर कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसे बस आपको ऑन करके छोड़ नहीं देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक इंपॉर्टेंट सेटिंग भी करना है, ठीक है। वो सेटिंग है यहाँ पर नीचे सबसे पहले दिया है बैकअप क्वालिटी, तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको तीन क्वालिटी देखने को मिल जाता है, ओरिजिनल क्वालिटी, स्टोरेज सेवर और एक्सप्रेस। तो हमेशा दोस्तों आपको इसे ओरिजिनल क्वालिटी पर सेट करके रखना है, ताकि जैसा आपका फोटो मतलब कि ओरिजिनल हो तो ओरिजिनल क्वालिटी में ही रिकवर होगा, समझ रहे हो, एकदम रियल क्वालिटी में, ठीक है। तो इसे आपको यहाँ पर सेट करके रखना है। उसके बाद बैक करेंगे। अब यहाँ पर दूसरा सेटिंग है मोबाइल डाटा यूजेस, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब ये दोस्तों यहाँ पर क्या है, नो डाटा पर सेट है, तो यहाँ पर आपको अलग-अलग डाटा का जो है ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो इसे दोस्तों आपको क्या करना है, 30 एमबी पर सेट कर देना है। अगर आप दोस्तों अनलिमिटेड पर सेट कर देंगे तो ऐसे में आपका पूरा का पूरा इंटरनेट खत्म हो जाएगा, समझ रहे हो। तो आपको पता भी नहीं चलेगा इंटरनेट कहाँ पर गया। तो इसीलिए कभी भी आपको इसे अनलिमिटेड पर सेट नहीं करना है, 30 एमबी पर सेट कर देना है, ठीक है। जिसके घर में वाईफाई है वो अनलिमिटेड पर सेट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक कर देना है। अब यहाँ पर दिया है बैकअप डिवाइस फोल्डर, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आपको सभी फोल्डर देखने को मिल जाता है जिसमें आपकी फ़ोटोज़ वगैरह हैं। अब यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है कौन से फोल्डर की आप फोटोज़ जो है रिकवर करना चाहते हैं, कौन सी फोल्डर की जो फोटोज़ है उसे आप यहाँ पर सेव करना चाहते हैं ताकि फ्यूचर में आप उसे रिकवर कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर अपने डिवाइस का नेम वाला जो फोल्डर है उसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप चाहिए तो सभी फोल्डर को सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मेरा जो मेन मेन फोटो है इसी में है तो मैंने इसी को यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। आप चाहिए तो पूरा सेलेक्ट कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बैक कर देना है। यहाँ पर जो जो इंपॉर्टेंट सेटिंग था वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। कंप्लीट होने के बाद दोस्तों आपको बैक आ जाना है वापस से यहाँ पर। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका बैकअप है वो स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो हमारा बैकअप है वो यहाँ पर शुरू हो गया है, ठीक है। हमारे एक एक फोटोज़ करके यहाँ पर जो है बैकअप हो रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं टोटल 179 फोटोज़ हैं। अब मीन्स सभी के सभी यहाँ पर जो है अपडेट हो रहे हैं, अपलोड हो रहे हैं पूरा का पूरा। अब दोस्तों यहाँ पर मेन टॉपिक पर हम बात करते हैं कि हम कैसे अपनी सालों साल पुरानी डिलीट हुए फोटो को रिकवर करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हमने ये जो सेटिंग ऑन किया है ना बैकअप वाला, अब इस सेटिंग से होगा क्या, आपकी जो सभी की सभी फोटोज़ है वो यहाँ पर सेव हो जाएंगे। सेव होने के बाद दोस्तों अगर ये फोटो बाय मिस्टेकली आपके फ़ोन से डिलीट हो जाता है, आपका फ़ोन रीसेट हो जाता है या आपका फ़ोन चोरी हो जाता है, टूट जाता है, ख़राब हो जाता है, कुछ भी हो जाता है, फिर भी दोस्तों आपकी ये सभी फोटोज़ हंड्रेड परसेंट सेव रहेंगे। आप इन्हें दस साल बाद या फिर बीस साल बाद भी आसानी से रिकवर कर सकते हैं। सिर्फ आपको ईमेल आईडी और पासवर्ड पता होना चाहिए। जैसे दोस्तों आप अपना ईमेल आईडी पासवर्ड किसी दूसरे मोबाइल में या किसी कंप्यूटर लैपटॉप में डालेंगे, वैसे दोस्तों आपको ये सभी फोटोज़ मिल जाएंगे, इन्हें आप रिकवर कर पाएंगे। समझ रहे हो? तो यही ट्रिक है दोस्तों। ये बैकअप को ऑन करने के बाद आप कितने भी साल पुराने डिलीट हुए फोटोज़ को आसानी से रिकवर कर सकते हैं और ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है, आप ट्राई करके देख लीजिए। तो अगर आपके फ़ोन में अभी तक ये ऑन नहीं है तो जल्दी से इसे ऑन कर लो। इसे ऑन करने का फायदा दोस्तों मैंने आपको बता दिया, कितने भी साल पुराने डिलीट हुए फोटो को आप रिकवर कर पाएंगे। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।